नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास पेशकश में। मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ज्योतिष, टैरो और वास्तु एक्सपर्ट डॉक्टर सीमा जिंदल जी। सीमा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
इस कार्यक्रम में हम सीमा जी से जानेंगे कि इस सप्ताह 12 राशियों के जातकों के लिए कैसा रहेगा उनका राशिफल। टैरो कार्ड्स के माध्यम से सीमा जी हमें यह जानकारी देंगी। हर राशि के लिए चार अलग अलग टैरो कार्ड्स निकाले जाएंगे। तो चलिए इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। जानते हैं कि मेष राशि के जातकों के लिए कैसा रहने जा रहा है ये सप्ताह। जी सीमा जी।
तो मेष राशि जो कि अरीज है, तो फर्स्ट कार्ड इनके लिए है page of pentacles, the world card, the lovers card and two of cups.
hmm जी।
तो ये जो स्प्रेड आया है ये काफ़ी अच्छा स्प्रेड है, बहुत ही अच्छा है। लगता है कि नवरात्र आपके लिए काफ़ी शुभ रहने वाले हैं। तो पेज ऑफ पेंटिकल जो है एक नई शुरुआत की तरफ इशारा कर रहा है। आपको कहीं ना कहीं से कोई एक मैसेज आने वाला है कि आप अपने लिए, अपने आप की चेतना को हायर साइड लेकर जाने के लिए किस तरीके से काम कर सकते हैं, ताकि इस धरती पर, इस दुनिया में, इस मटेरियल वर्ल्ड में आप बेहतर तरीके से जी सकें।
हम्म
तो ये बहुत अच्छा कार्ड है आपके लिए। Then the world card आया है आपके फाइनेंस के लिए, जो कि बहुत ही अच्छा कार्ड है। काफ़ी सारे अच्छे एफर्ट्स आपने कुछ पिछले सप्ताह में, पिछले समय में डाले थे, उनके अच्छे रिजल्ट्स आपके सामने आने वाले हैं और आपका ये सप्ताह बहुत ही वेल्थ वाइज बहुत ही अच्छा जाने वाला है।
जी।
द लवर्स कार्ड जो है वो फैमिली का कार्ड है। तो ऐसा लगता है कि कोई आ, कोई रिश्ते में बंधने वाले हैं। हो सकता है कि किसी की मैरिज होने वाली हो और फिक्स नहीं हो रही हो, तो इस सप्ताह हो सकता है कि आपको वो खुशखबरी मिले कि मैरिज फिक्स हो गई है और बहुत अच्छा कोलैबोरेशन का कार्ड है। परिवार में बहुत अच्छा सामंजस्य बना रहेगा।
हम्म
Next card two of cups जो है, ये कार्ड जो है स्टूडेंट्स के लिए आया है, जो कि एक बहुत ही अच्छे कोलैबोरेशन की तरफ और बहुत ही अच्छे, जैसे अगर मान लीजिए आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और चाहते हैं कि किसी इंस्टीट्यूट को आप ज्वाइन करें, तो ये बहुत अच्छा समय है, उनके गाइडेंस में आप बहुत अच्छा काम कर पाएंगे। या फिर कंबाइंड स्टडी का कोई ऑप्शन अगर आपके पास में है तो ये भी ऑप्शन बहुत अच्छा रहेगा और ये आपके लिए बहुत सपोर्टिव रहेगा।
हम्म
तो ऐसा कोई विचार है आपके तो बिल्कुल आप आगे जा सकते हैं।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर देखा जाए सीमा जी तो मेष राशि वालों के लिए सप्ताह अच्छा ही जाएगा।
जी जी।
और देखते हैं कि वृषभ राशि वालों के लिए कितना बेहतर ये सप्ताह जाता है। देखते हैं कि वृषभ के लिए कौन से चार खास टैरो स्प्रेड्स निकलते हैं।
जी जी। टॉरस के लिए हम देख लेते हैं जो पहला स्प्रेड है, नाइन ऑफ सोर्ड्स जो कि बहुत अच्छा नहीं है, फूल कार्ड कुछ ठीक है, judgement card and queen of pentacles, कुछ मिला जुला मुझे ऐसा नजर आ रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
नाइन ऑफ सोर्ड जो कार्ड आया है आपका, वो कार्ड कहीं ना कहीं डिप्रेशन की स्थिति दिखा रहा है। तो टॉरस को बहुत सावधान रहने की जरूरत है कि मानसिक थकान, मानसिक अवसाद की स्थिति इस सप्ताह रह सकती है। तो उससे निकलने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसका आपको ध्यान रखना है। तो मैं आपको सलाह दूंगी कि दुर्गा सप्तशती के पाठ करें या दुर्गा कवच के पाठ करें, वो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होंगे।
हम्म।
दूसरा जो कार्ड है वेल्थ के लिए फूल कार्ड है, जो कि बहुत ही अच्छा है कि आप कई बार ऐसा होता है कि हम जब रिस्ट्रिक्टेड होते हैं या हमने कुछ गोल डिसाइड कर लिए होते हैं तो हम इतने पैशनेट हो जाते हैं कि हम अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते, और हम अपना हंड्रेड परसेंट तब दे पाते हैं जब बिल्कुल निश्चिंतता के माहौल में हम पूरी तरीके से फोकस्ड हों। तो ऐसा लगता है कि ये सप्ताह कुछ वैसा ही है, लेकिन अगर कहीं से कोई संकेत आ रहे हैं कि आगे कुछ सावधानियां रखने की जरूरत है तो उन संकेतों का जरूर ध्यान रखें।
हम्म। हम्म।
जजमेंट कार्ड जो है वो फैमिली का कार्ड है, जो कि मैं कहूँगी कि ठीक है, कुछ पुराने विवाद चल रहे थे, वो विवादों की स्थिति यहाँ पर भी नजर आ रही है, तो उनसे बाहर निकलने के लिए आप क्या कर सकते हैं उसके लिए प्रयास कीजिए, परिवार को साथ में ले, लेके चलिए और घबराने की जरूरत नहीं है। हमारे कार्मिक बंधन जो है वो बहुत स्ट्रांग होते हैं, तो कहीं ना कहीं अगर आप बिटर सिचुएशन फेस कर रहे हैं तो कहीं भी आपको बिटर होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज जिस सिचुएशन में आप हैं वो पुराने कर्म फलों की वजह से हैं, और अगर आज आप बिटर होते हैं तो आगे के लिए भी आप अपने कर्म फल पक्के मजबूत कर लेते हैं, जो कि आपको बुरे एक्सपीरियंस दे सकता है। तो आज कम से कम सामान्य रहने की कोशिश करें।
हम्म।
नेक्स्ट कार्ड जो है क्वीन ऑफ पेंटिकल का जो कार्ड है वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा कार्ड है। कुछ अवार्ड, कुछ रिवॉर्ड, बहुत अच्छा समय, और अगर कोई अच्छी प्लेसमेंट के लिए आप वेट कर रहे हैं तो इस सप्ताह अच्छी प्लेसमेंट भी हो सकती है। जी।
हम्म, बिल्कुल। तो जो भी आपके साथ हो रहा है वो पुराने कर्मों का फल है, तो अभी के जो कर्म हैं उन्हें आप बहुत व्यवस्थित और बहुत सही रखने की कोशिश करें, सकारात्मकता के साथ आप काम लें। बढ़ते आगे और देखते हैं कि मिथुन राशि के जातकों के लिए कैसा होगा ये सप्ताह और किन बातों पर उन्हें सावधानी बरतने की जरूरत होगी। जी सीमा जी।
तो जेमिनाई फर्स्ट कार्ड है knight of swords, then strength card,
hmm.
nine of cups and eight of swords. ये भी कुछ मिला जुला कार्ड आया है आपके लिए।
हम्म।
तो नाइन ऑफ सोर्ड्स जो है वो आपको, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत अग्रेसिवली आपको काम करने की अपने फिजिकल और मेंटल हेल्थ पर ज़रूरत है, और चूंकि नवरात्र चल रहे हैं तो इससे अच्छा समय कुछ भी नहीं हो सकता। तो अगर कहीं से भी थोड़ी परेशानी नज़र आ रही है तो ये जो समय है अलौकिक ऊर्जा का समय है, उपवास करें, ध्यान करें, मेडिटेशन करें, इससे आपको फायदा होगा।
हम्म।
देन हम देखते हैं स्ट्रेंथ कार्ड जो है वो वेल्थ के लिए आया है, जो कि बहुत ही अच्छा और पॉजिटिव कार्ड है। लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि कहीं हमारी इंटरनल ग्रीड जो है वो कभी कभी हावी हो जाती है, तो बस उस पर थोड़ा सावधानी रख के कंट्रोल करने की ज़रूरत है। ये सप्ताह आपके लिए बहुत बहुत फायदेमंद साबित होने वाला है।
नेक्स्ट हम देखते हैं नाइन ऑफ कप्स जो कार्ड आया है वो फैमिली का कार्ड है, जो कि बहुत अच्छा कार्ड है आपके लिए। ऐसा लगता है कि आप अपने बड़े बुजुर्गों, बच्चे और जितने फैमिली मेंबर्स उनके साथ में बहुत पॉजिटिव हँसी खुशी का बहुत अच्छा माहौल आपके परिवार में रहने वाला है और आप बिताने वाले हैं ये समय। नेक्स्ट कार्ड जो है एट ऑफ सोर्ड्स कार्ड है, जो कि कई सारी स्टूडेंट्स के सामने परेशानियों को प्रदर्शित कर रहा है कि वो बहुत सारी परेशानियों से घिरने वाले हैं, उदास रहने वाले हैं, लेकिन आंतरिक रूप से आप बहुत मजबूत हैं और अपनी आंतरिक मजबूती को ही अपना हथियार बनाइए और उसे जब आप हथियार बनाएंगे तो सारी समस्याएं क्षण भर में ही दूर होती नजर आएंगी।
हम्म, बिल्कुल। तो आंतरिक मजबूती को ही आप अपना हथियार बनाकर आगे की जो जिंदगी है उसे व्यतीत कर सकते हैं। बढ़ते आगे और देखते हैं कि कर्क राशि के जातकों के लिए कौन से चार खास टैरो स्प्रेड्स निकलते हैं। सीमा जी।
जी, तो कैंसेरियंस फर्स्ट कार्ड जो है two of wands,
हम्म। hmm.
six of cups, three of cups और नाइन ऑफ वॉन्ड्स।
हम्म।
ये सारे के सारे कार्ड मुझे काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं। कुछ जगह पे मुझे ऐसा लगता है गाइडलाइन की ज़रूरत है, अदरवाइज बहुत अच्छे कार्ड हैं।
हम्म।
टू ऑफ वॉन्ड्स जो कार्ड है कैंसर के लिए वो हेल्थ और वेल्थ वाइज बहुत अच्छा लग रहा है। हो सकता है कि कुछ नए एफर्ट्स आप अपने शारीरिक और मानसिक हेल्थ के लिए करना चाह रहे हैं और जो कि बहुत ही सक्सेसफुल रहेंगे।
हम्म।
नेक्स्ट हम देखते हैं सिक्स ऑफ कप्स जो कार्ड है वो कार्ड आया है वेल्थ के लिए। ये भी बहुत अच्छा सुपर सक्सेस का कार्ड है, बहुत अच्छा आप करने जा रहे हैं। और अगर कहीं कोई परेशानी आती है तो बड़े बुजुर्गों के अनुभव का लाभ लें। अगर कहीं कोई परेशानी, कोई दिक्कत आपको दिखती है तो उनके साथ बैठें और उनके अनुभव आपको इस समय परेशानियों से बाहर निकालने में आपकी बहुत मदद करने वाले रहेंगे। थ्री ऑफ कप्स जो कार्ड आया है वो फैमिली का कार्ड है, जो कि बहुत ही सेलिब्रेशन का कार्ड है। हो सकता है कोई बहुत अच्छी गुड न्यूज़, कोई खुशखबरी आपको मिले जिसके लिए आप लोग सेलिब्रेट करें। हो सकता है कोई पच्चीसवीं एनिवर्सरी हो, हो सकता है कि कोई नया जन्म हो, कुछ ऐसा उत्साह का माहौल मुझे नजर आ रहा है। तो अगर आप कुछ अच्छा माहौल मिलता है तो बिल्कुल हमें मैसेज करें, हमें बताएं कि किस तरह का उत्साह का माहौल आपके परिवार में रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा कार्ड हमें नजर आ रहा है कैंसरियन का।
हम्म।
नाइन ऑफ वॉन्ड्स जो कार्ड आया है वो कार्ड आया है स्टूडेंट्स के लिए और ये ऐसा दिखा रहा है कि स्टूडेंट बहुत दिनों की मेहनत करते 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 बहुत परेशान हो चुके हैं, बहुत थक चुके हैं, उदास हो रहे हैं, लग रहा है आगे क्या होगा, अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है। लेकिन थोड़ा सा संभलिए, ये बिल्कुल समय नहीं है उदास, निराश, हताश होने का।
हम्म।
सफलता सिर्फ एक कदम दूर है, ये समय सिर्फ और सिर्फ मेहनत करने का है और ये समय अगर आप नहीं चूके तो सफलता निश्चित है।
बिल्कुल। तो मेहनत करें, उदास ना हो और हताश होने की बिल्कुल भी आपको आवश्यकता नहीं। सिर्फ मेहनत करें, क्या पता मंजिल बस एक कदम की दूरी पर ही आपका इंतजार कर रही हो। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि सिंह राशि के जातकों के लिए कैसे मिलेगी उन्हें उनकी मंजिल, और परिवार के लिहाज से हम देखें, वेल्थ के लिहाज से देखें और स्टूडेंट्स के लिहाज से देखें तो कौन से कार्ड्स आते हैं। जी।
जी, तो लियो आपके लिए जो पहला कार्ड है king of sword, two of swords, then ace of cups and four of swords.
hmm. हम्म।
मैं ऐसा देख रही हूँ कि सिंह राशि इस सप्ताह बहुत अच्छे कार्ड नहीं है आपके, बहुत संभल के रहने की ज़रूरत है।
हम्म।
और एयर एलिमेंट काफ़ी डिस्टर्ब चल रहा है आपका। किंग ऑफ सोर्ड जो है, मैं मानती हूँ कि ये कार्ड जरूर आपकी हेल्थ के लिए अच्छा है, लेकिन कहीं ना कहीं एयर एलिमेंट आपको बहुत डोमिनेटिंग रहने वाला है इस सप्ताह। तो मैं आपको इस पूरे कार्ड की रीडिंग के बाद में उसके उपाय भी बताऊंगी। तो पहला जो किंग ऑफ सोर्ड कार्ड है वो आपको काफ़ी डिटरमाइन कर रहा है हेल्थ वेल्थ को अच्छा रखने के लिए, और आप इसमें काफ़ी सक्सेसफुल भी रहेंगे। लेकिन जो टू ऑफ सोर्ड कार्ड है वो एक बहुत अच्छा कार्ड नहीं है, काफ़ी मानसिक उथल पुथल और काफ़ी दुविधा का कार्ड है। दो राहें आपको नजर आ रही हैं और उन दो राहों में आप चूज नहीं कर पा रहे हैं कि किसको हम चुने। तो अगर जॉब, प्रोफेशन या किसी बिजनेस में ऐसी स्थिति में है तो अपने आप पर फोकस करें। और मैं सलाह दूंगी कि प्राणायाम और डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज इस समय पर काफ़ी अच्छी रहेगी आपके लिए।
हम्म।
एज ऑफ कप्स कार्ड जो है वो फैमिली का कार्ड है, जो कि एक प्योर लव को प्रदर्शित कर रहा है। मतलब फैमिली में बहुत प्यारा, बहुत प्यार, खूबसूरत रिश्ता रहने वाला है आपका, और कुछ नई चीज़ें भी नज़र आ रही हैं, कुछ नए बंधन भी बंधने वाले हैं। तो अगर कुछ नए बंधन आपके आते हैं तो हमारे प्रोग्राम को देखने के बाद हमारे पर हमें कमेंट करना ज़रूर, हमें कमेंट कीजिए कि किस तरह के नए बंधन आए हैं, आ, कोई नया रिश्ता जुड़ा है, तो कुछ प्यारा सा रिश्ता मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि जुड़ने वाला है।
हम्म।
फोर ऑफ सोर्ड जो कार्ड आया है वो स्टूडेंट्स के लिए कार्ड आया है, जो कि बहुत ही शारीरिक थकान को प्रदर्शित कर रहा है। काफ़ी थक चुके हैं आप अपनी सिचुएशन से, अपनी चीज़ों से, तो अगर इतनी थकान है तो क्यों ना थोड़ा सा विश्राम कर लिया जाए। तो थोड़ा सा एक ब्रेक लें और ब्रेक के बाद में दोबारा अपनी शुरुआत करें। एनर्जी भरपूर है, एनर्जी की कमी नहीं, लेकिन इतना शरीर को थकाना भी अच्छा नहीं है। तो मैं कुल मिलाकर यही कहूँगी कि टोटल एयर एलिमेंट डिस्टर्ब मुझे ऐसा नजर आ रहा है कि डोमिनेट कर रहा है। तो 10 मिनट ही सही, लेकिन deep meditation, deep breathing exercise जरूर करें, उससे आपको बहुत फायदा मिलेगा।
बिल्कुल, और सावधानी बरतें और निजी परामर्श के लिए आप सीमा जिंदल से संपर्क भी कर सकते हैं। उनके नंबर हम लगातार इस पूरे कार्यक्रम के दौरान स्क्रीन पर फ्लैश करते आ रहे हैं। बढ़ते आगे और बात करेंगे कन्या राशि की। जी सीमा जी।
तो कन्या वर्गो, इनका जो स्प्रेड निकलने वाला है, देखते हैं क्या रहता है।
हम्म।
जो फर्स्ट कार्ड है ये again king of sword, then six of pentacles, page of wands and ten of wands.
hmm. हम्म।
तो किंग ऑफ सोर्ड्स तो डेफिनेटली डिटरमाइन कर रहा है आपको अच्छी हेल्थ रखने के लिए, अच्छी वेल्थ रखने के लिए, और आप काफ़ी उस पर सक्सेसफुल रहेंगे भी, काफ़ी स्ट्रांग रहने वाले हैं आप इस सप्ताह।
दूसरा जो हम सिक्स ऑफ पेंटिकल कार्ड देख रहे हैं वो काफी अच्छा आप बचत कर पा रहे हैं इस सप्ताह। तो आपके मन में कुछ ऐसी इच्छा भी होगी कि मैं कुछ दान पुण्य करूं, कुछ उसको अच्छे कामों में डोनेट करूं, जो कि बहुत अच्छा समय भी है, नवरात्र चल रहे हैं, नीडी को जरूर डोनेट करना चाहिए और आप जितना कमाते हैं उसका दशांश भी अगर आप दे सकें तो बहुत अच्छा रहता है।
हम्म।
तो इस समय का लाभ उठाएं, नवरात्र पर जरूरतमंदों की सेवा करें और उनकी दुआएं आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेंगी। पेज ऑफ वॉन्ड्स जो कार्ड आया है वो कार्ड आया है अपना फैमिली का कार्ड। तो ऐसा लगता है कि आप अपने परिवार को बहुत एनर्जी के साथ में संभालने के लिए, लीडरशिप के लिए तैयार हैं और ऐसा लगता है कि कुछ लोगों से आप सलाह और मंत्रणा भी कर रहे हैं। हो सकता है कुछ दूर देश विदेश में आपके परिजन बैठे हो और परिवार के लिए क्या बेहतर हो सकता है, अपने बच्चों के लिए क्या बेहतर हो सकता है, उनका करियर कैसा होना चाहिए, उसके लिए आप उनसे मंत्रणा करें, जो कि बहुत अच्छा रहेगा। जो भी डिसीजन लेंगे अपने परिवार के लिए वो काफी सही रहने वाला है इस सप्ताह आपका।
हम्म।
टेन ऑफ वॉन्ड्स जो कार्ड आया है वो स्टूडेंट्स के लिए कार्ड आया है, ये कि सक्सेसफुल कार्ड है, आप फतह करने वाले हैं इस सप्ताह, लेकिन इस जीत के लिए आपने जबरदस्त मेहनत की है और बहुत शारीरिक और मानसिक थकान हो चुकी है। तो आपने जो मेहनत की है अब चूंकि रिवॉर्ड मिल चुका है तो थोड़ा सा अपने शरीर और मन को आराम दें और इस सफलता को एंजॉय करें, परेशान ना हो कि हमने इतनी मुश्किलों से ये पाई है।
बिल्कुल, तो थोड़ा सा आराम दे शरीर और मन को, और उसके बाद फिर नई ऊर्जा के साथ, नई ताकत के साथ, नई इच्छा शक्ति के साथ आगे काम करने में जुट जाएं। बढ़ते आगे और देखते हैं कि तुला राशि के जातकों के लिए कौन से स्पेशल टैरो कार्ड्स निकलते हैं, कैसा जाएगा उनका ये सप्ताह। जी।
सो, ये तुला का स्प्रेड जो है, फर्स्ट कार्ड जो आया है king of wands,
hmm.
wheel of fortune, the magician card और द फूल कार्ड। ये सारे के सारे कार्ड बहुत बहुत अच्छे कार्ड हैं।
हम्म।
किंग ऑफ वॉन्ड्स जो है वो आपको शारीरिक और अच्छी सेहत, मानसिक सेहत देने वाला है, काफी स्ट्रांग रहने वाले हैं सप्ताह आप।
हम्म।
व्हील ऑफ फॉर्च्यून सक्सेस का कार्ड है, काफी दिनों से मेहनत और तैयारियां चल रही थी कुछ खास प्रोजेक्ट के लिए जो कि इस सप्ताह सक्सेसफुल रहने वाले हैं और आप बहुत अच्छा महसूस करने वाले हैं। द मैजिशियन कार्ड फैमिली के लिए कार्ड आया है, तो ऐसा लगता है कि इस बार आप परिवार के साथ में ऐसा ऐसा समय बिताने वाले हैं कि ऐसा लगेगा कि अरे ये जो घर है यही मेरा मंदिर है और आपको भगवान के दर्शन हो रहे हैं इस घर में ही, अपने बच्चों में, अपने परिवार में, अपने माता पिता में।
हम्म।
तो काफी अच्छा कार्ड है आपके लिए। द फूल कार्ड स्टूडेंट्स के लिए है। ऐसा लगता है कि स्टूडेंट कहीं ना कहीं थोड़े से मस्त हो रहे हैं, लेकिन आपको एक सलाह देना चाहूंगी कि मस्त हो पर लापरवाह ना हो।
हम्म।
लापरवाही कहीं ना कहीं खतरनाक हो सकती है।
हम्म।
आपको स्ट्रेस फ्री होके पढ़ना है, ये मैं मानती हूँ और ये मैं हमेशा सलाह दूंगी कि कभी भी स्ट्रेस में रह के नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि हंड्रेड परसेंट आप तभी दे पाते हैं जब स्ट्रेस फ्री हों।
जी।
लेकिन स्ट्रेस फ्री होने का ये मतलब नहीं है कि आप कोई लापरवाही कर बैठें। तो कहीं से कोई संकेत अगर आपको मिल रहे हैं, कोई गाइडेंस मिल रही है, तो उसका ध्यान रखें और उस पर सोच विचार करें कि कहीं ये गलती मेरे लिए नुकसानदायक तो साबित नहीं होगी।
हम्म। हम्म।
अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो ये सप्ताह आपका बहुत अच्छा जाने वाला है।
बिल्कुल। और आइए अब देखते हैं वृश्चिक राशि के लिए कैसे, अ, टैरो स्प्रेड्स निकलते हैं, कैसा जाएगा उनका ये आने वाला सप्ताह।
जी, तो स्कॉर्पियन जो है
जी। हम्म।
थोड़ी सी फियरफुल राशि है। फर्स्ट कार्ड जो है इसका the fool card, eight of pentacles,
hmm.
five of cups, then seven of swords.
हम्म।
तो फूल कार्ड जो है हेल्थ और वेल्थ वाइज तो आप बिंदास रहने वाले हैं। ऐसा लगता है कि काफ़ी आ, अच्छा आप महसूस करने वाले हैं इस सप्ताह, बहुत अच्छा फिजिकली भी मेंटली भी, तो जैसा चल रहा है उसे चलने दें। एट ऑफ पेंटिकल जो कार्ड आया है वो आपके लाइफ के लिए कुछ ऐसी चीज़ें देना चाहता है कि आपने अलग-अलग तरीके के बहुत सारे काम किए हैं, लेकिन ये जो समय है किसी एक पर महारत हासिल करने का है।
हम्म।
तो अगर कुछ आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं अपने बिजनेस के लिए, अपनी जॉब के लिए कुछ आगे बढ़ना चाहते हैं, तो अपने आप को निखारने का समय है ये सप्ताह। निखारिए, अपने हुनर को बढ़ाइए और ये हुनर आपको सौ गुना और ज़्यादा तरक्की देने वाला है।
हम्म।
फाइव ऑफ कप्स फैमिली का कार्ड है, उदासी, निराशा, हताशा, डीप सॉरो का कार्ड है। बहुत अच्छा कार्ड नहीं है वृश्चिक राशि के लिए। तो मैं ऐसा कहना चाहूँगी थोड़ा सावधान रहें, आगे बहुत अच्छी चीज़ें भी नज़र आ रही हैं, भगवान आपको नए रास्ते भी बना कर दे रहा है, तो उन नए रास्तों को पकड़िए और आगे की मंजिल की तरफ फोकस कीजिए।
हम्म।
अपने गहरे अवसाद में डूबे रहने से कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है।
जी।
नेक्स्ट हम देखते हैं सेवन ऑफ सोर्ड जो कार्ड है वो स्टूडेंट के लिए है। ऐसा लगता है कि कोई धोखा, कोई छल कुछ होने वाला है उनके साथ में और वो उनके चैलेंजिंग सिचुएशन आने वाली है, तो उस चैलेंजेस के लिए तैयार हों, अपनी मेहनत इतनी रखें कि अगर थोड़ी बहुत डिग्रेडिंग भी हो तो भी आप नंबर वन हों।
जी। हम्म। जी।
इतनी मेहनत के साथ परीक्षा में बैठिए। जी
बिल्कुल, बढ़ते हैं आगे और जल्दी से हम देख लेते हैं बाकी की चार अंतिम राशियाँ। बात कर लेते हैं धनु राशि की। जी सीमा जी।
जी। तो सैजिटेरियस जो है, धनु राशि, ये बृहस्पति की राशि है।
हम्म। हम्म।
इंटेलिजेंट होते हैं सैजिटेरियस वाले। फर्स्ट है three of swords, nine of swords, judgement card and six of pentacles.
hmm.
बहुत अच्छा कार्ड नहीं है, तो संभल कर चलने की जरूरत है।
जी।
सैजिटेरियस, थ्री ऑफ सोर्ड्स कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज शो कर रहा है, कहीं ना कहीं आप लापरवाह हो रहे हैं अपनी सेहत के प्रति, तो उसका ध्यान रखें और अनएक्सपेक्टेड कोई अगर तकलीफ आती है उसकी भी तैयारी रखें।
हम्म।
अपने शारीरिक और मानसिक सेहत के प्रति सचेत रहने की ज़रूरत है, ऐसे संकेत इस कार्ड से मुझे नजर आ रहे हैं।
जी।
नाइन ऑफ सोर्ड्स जो कार्ड है वो बहुत डीप डिप्रेशन का कार्ड है। कोई मानसिक तनाव, कोई नुकसान, कोई लॉस जिसकी जिसकी वजह से, कोई धोखा जिसकी वजह से आप काफ़ी मानसिक तनाव में रह सकते हैं। तो अपने मानसिक तनाव से बाहर निकलने के लिए और आपको प्रयास करने की ज़रूरत है। और अगर आप असफल हो पा रहे हैं, आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो बेटर है कि किसी अच्छे काउंसलर की सलाह लें।
हम्म।
जजमेंट कार्ड जो है वो फैमिली का कार्ड है, ये भी बहुत अच्छा कार्ड नहीं है। पारिवारिक समस्याएं कुछ सामने आ सकती हैं, कोई दोषारोपण आपके ऊपर हो सकते हैं, तो यहाँ पर भी आपको बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। समय को शांत रहकर काटने की कोशिश कीजिए, जितना आप शांत रहेंगे समय उतना आसानी से निक, निकल जाएगा।
जी।
नेक्स्ट हम देखते हैं सिक्स ऑफ पेंटिकल जो कार्ड है वो स्टूडेंट्स के लिए कार्ड है।
हम्म।
कई बार हम अपनी सफलता की ऊंचाइयों पर होते हैं, चरम पर होते हैं, हमारी तैयारी इतनी अच्छी होती है कि हमें लगता है कि अब हमें किसी और की भी मदद करनी चाहिए, जो जो कम अच्छे तैयार हैं, जो उनकी तैयारी प्रॉपर नहीं हो पाई है। तो ये समय है कि अपने साथ साथ अपने दूसरों का भी भला करते हुए चलें। और अगर किसी तरीके से दूसरे स्टूडेंट्स को या अपने जूनियर स्टूडेंट्स को कुछ गाइड कर सकते हो तो बिल्कुल गाइडेंस देनी चाहिए, उससे वो बहुत आपको दुआएं देंगे और वो दुआएं आपके काफ़ी काम आएंगी। जी
बिल्कुल, बढ़ते आगे और देखते हैं मकर राशि के लिए कौन से चार टैरो स्प्रेड्स निकलते हैं। जी सीमा जी।
जी, तो कैप्रिकॉर्न जो है
हम्म।
शनि की राशि है और हम देखते हैं two of pentacles, seven of pentacles, four of pentacles.
जी। hmm. hmm.
क्या बात है, ये अर्थ एलिमेंट काफी स्ट्रांग दिख रहा है मुझे इसमें।
जी।
और टेम्परेंस कार्ड, मतलब काफी जमीन से जुड़े हुए, काफी मजबूत रहने वाले हैं, काफी अच्छे कार्ड हैं आपके लिए। तो टू ऑफ पेंटिकल्स जो है वो काफी अच्छा आप जगलिंग कर रहे हैं अपने हेल्थ वेल्थ के साथ में, अपने माइंड के साथ में, अपनी फिजिकल हेल्थ के साथ में। बहुत अच्छा बैलेंस बनाकर रखा हुआ है आपने और आप इसको एंजॉय कीजिए इस सप्ताह।
हम्म।
सेवन ऑफ पेंटिकल जो कार्ड है वो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी चीजें दिखा रहा है, लेकिन ऐसा लगता है कि हम कभी-कभी कुछ डिसीजन गलत ले जाते हैं जिसकी वजह से हमें फिर तकलीफ होती है। तो अगर कोई डिसीजन गलत लिया गया तो ये जिंदगी है, सही गलत फैसले होते रहते हैं।
हम्म।
कभी हम सही होते हैं तो बहुत अच्छा काम करते हैं, कभी हम गलत होते हैं तो वो कोई बुरा नहीं होता है, वो भी हमें कुछ सिखा कर जाता है। तो कहीं पर भी गिल्ट में ना रहिए, जो गलतियां हुई हैं उनसे सीखने का प्रयास कीजिए और आगे बढ़िए।
हम्म।
फोर ऑफ पेंटिकल जो कार्ड है वो ऐसा दिखा रहा है कि फैमिली को काफी मजबूती से टाइटली आप बांध कर आगे लेकर जा रहे हैं और काफी कुछ आपने एंजॉय किया है अपने परिवार को। ये सप्ताह भी काफी इंजॉयमेंट वाला है और कुछ नया घर और कुछ नई चीजें मुझे ऐसा लगता है कि इस सप्ताह आप लेने वाले हैं, नया घर, नया ऑफिस, कुछ ऐसा, या फिर कुछ इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, तो अग्रिम शुभकामनाएं।
हम्म।
द टेम्परेंस कार्ड जो आया है स्टूडेंट्स के लिए है। ये समय है कि कहीं एक पर फोकस ना होकर सारी विधाओं में माहिर होने का।
जी।
ऐसा कई बार हम ऐसा करते हैं कि हम एक ही सब्जेक्ट को पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं और बाकी सब्जेक्ट को हमने इग्नोर कर दिया है, लेकिन ये समय सब चीज़ों को साथ में लेकर चलने का है और काफ़ी अच्छा आप कर भी पाएंगे और इतनी मजबूती के साथ पढ़ाई करने वाले हैं कि आपको लगेगा कि वाह, ये सप्ताह हर बार लौट के आया और मैं इसी तरीके से तैयारी करूं और यही मजबूती अपने अंदर महसूस करूं।
हम्म। जी।
तो बहुत अच्छा समय आपके लिए,
बहुत अच्छा समय है आपके लिए। और बात कर लेते हैं अंतिम दो राशियों की, हम बढ़ते हैं कुंभ राशि की तरफ, फिर हम मीन पर आएंगे। जी सीमा जी।
जी जी। कुंभ राशि भी मीन की राशि है, शनि की राशि है।
हम्म।
फर्स्ट स्प्रेड जो आया है इनका, again four of pentacles, king of swords, judgement card.
ji. hmm.
आज जजमेंट कार्ड काफी रिपीट हुआ है, एंड टेम्परेंस।
जी। हम्म।
तो फोर ऑफ पेंटिकल्स जो है हेल्थ वेल्थ वाइज काफी अच्छा कार्ड है, अच्छा महसूस करने वाले हैं आप बहुत मजबूती के साथ में।
हम्म।
इवन इतना अच्छा कि अगले सप्ताह की भी तैयारी आपकी सप्ताह ही हो जाएगी कि हम कैसे स्ट्रांग रह सकते हैं आगे के समय के लिए भी।
हम्म।
किंग ऑफ सोर्ड जो कार्ड है बहुत ही फोकस्ड, बहुत ही एनर्जी के साथ में, बहुत ही बुद्धिमत्ता के साथ में चलने वाला कार्ड है ये। तो इस सप्ताह आपको अपने काम में, अपने जॉब में, अपने प्रोफेशन में अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करना है और बहुत अच्छा सप्ताह आपका निकलने वाला है अगर आप अपने बुद्धि का प्रयोग करते हैं तो।
हम्म।
जजमेंट कार्ड फैमिली की बहुत अच्छा कार्ड नहीं है ये, कहीं ना कहीं कुछ तकलीफ, कुछ अवसाद, कुछ अच्छी चीज़ें नहीं हैं। अपने परिवार को संभालिए और अवसाद से दूर रहने का प्रयास कीजिए। अगेन टेम्परेंस कार्ड स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा कार्ड है, सारी विधाओं में माहिर होने का कार्ड है।
जी।
तो प्रॉपर ब्लेंड कीजिए अपने आप को और सब तरीके से तैयारियां कर डालिए ताकि कहीं से कुछ भी पूछा जाए तो कोई समस्या आपके सामने उपस्थित ना हो। जी।
बिल्कुल। तो ये बात हुई कुंभ राशि की, और अब बढ़ते हैं अंतिम राशि यानी कि मीन राशि की तरफ और देखते हैं कि इनका जो सप्ताह है वो कैसा बीतने वाला है। जी सीमा जी।
तो मीन राशि भी वाटर बेस्ड राशि है और बृहस्पति की राशि है, तो देखते हैं कि आपका स्प्रेड जो है वो कैसा निकले वाला है। तो जो फर्स्ट कार्ड आया है वो है seven of swords, then the chariot card, the star card and the sun card, जो कि कुछ कार्ड तो बहुत ही अच्छे कार्ड हैं।
जी सीमा जी। hmm.
एक कार्ड जो सेवन ऑफ सोर्ड है उसके लिए मैं कहूँगी थोड़ा सा हेल्थ और वेल्थ वाइज थोड़ी सी सावधानी रखने की आपको ज़रूरत है। द चैरियट कार्ड जो आया है ये बहुत ही अच्छा कार्ड है, बिल्कुल सधे हुए वे में आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कोई भी बिजनेस में नया काम या फिर कोई नई जॉब चुन रहे हैं तो पहले उसके नफ़े और नुकसान को बहुत अच्छे से परख लीजिए और उसके बाद ही उस पर आप अपना जो भी इन्वेस्टमेंट है वो डालिए और फोकस्ड वे में आप आगे बढ़ने वाले हैं इस सप्ताह, और कुछ हो सकता है कि अपने काम के सिलसिले में यात्राएं भी करें और अच्छा रहे कार्ड, ऐसा नहीं कि नुकसान वाला कार्ड है, ये बहुत ही अच्छा कार्ड आपके सामने आ रहा है।
हम्म। जी।
तो स्टार कार्ड जो है वो फैमिली का कार्ड है, जो कि ये भी बहुत अच्छा कार्ड है फैमिली के लिए।
हम्म।
आप प्रॉपर बैलेंस कर पा रहे हैं अपने जॉब में, अपने परिवार में, अपने बच्चों में, अपने बड़ों में। कई बार होता है कि परिवार में कुछ खींचतान की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, लेकिन ये सप्ताह जो है आप प्रॉपर बैलेंस बनाकर चलने वाले हैं हर तरीके से, तो काफी अच्छा महसूस करेंगे अपने परिवार के बीच में।
हम्म। बिल्कुल।
द सन कार्ड स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही सक्सेसफुल कार्ड है, कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट आपके हाथ में आने वाली है, तो ये सुपर सक्सेस का कार्ड है।
हम्म।
तो आपको मैं शुभकामनाएं देती हूँ कि ये सप्ताह आपका बहुत अच्छा रहे और अच्छी अच्छी गुड न्यूज़ आपको मिले, और अगर कुछ गुड न्यूज़ आपको मिलती है तो हमें ज़रूर शेयर करें। तो ये था धनु राशि का हाल।
बिल्कुल, तो अंतिम राशि का राशिफल भी हमने देखा और सीमा जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस कार्यक्रम में आने के लिए और दर्शकों को कार्ड किस्मत कनेक्शन में यह अहम जानकारी देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी के साथ हमारे इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।
धन्यवाद।